नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि मेरे यह वीडियो बनाने का असली मकसद क्या था और इस वीडियो में क्या-क्या बातें हैं, वो सभी बातें तभी आपको समझ में आएंगी, क्योंकि कहा गया है आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। जैसा कि आपने थंबनेल को देख करके ही और टाइटल पढ़ के समझ ही लिया होगा कि bachat kaise karen और paise kaise bachaye यदि आपकी कम कमाई है तो। अगर आप कम पैसे कमाते हैं और आपकी सैलरी कम है फिर भी आपको पैसा बचाना है तो कैसे पैसे बचाएं, उसी के बारे में मैंने यह वीडियो बनाया है। क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी सैलरी तो कम होती है और खर्चे भी ज़्यादा होते हैं, तो उसको मैनेज कैसे करें उसके बारे में मैंने यह वीडियो बनाया है और कोशिश की है कि आपको कम सैलरी में भी आप कैसे अपने पैसे बचा सकें और अपने आने वाली समय में पैसों की कोई ज़रूरत पड़े तो हम उसे कैसे संभाल सकें। और यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए हुए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा मेरे इस चैनल को, और अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक या डिसलाइक भी कर दीजिएगा, साथ ही यह वीडियो शेयर अवश्य कर देना। तो फिर शुरू करते हैं यह वीडियो और यह जानते हैं कि कम कमाई में आप पैसे कैसे बचा सकते हैं और आपकी यदि वेतन कम है तो भी आप कैसे अपने पैसे को बचा सकें, उसके बारे में मैं कुछ यहाँ पॉइंट्स बताऊंगा। आप अपनी सैलरी के हिसाब से बचत कर सकें और पैसे बचा सकें जो आपके भविष्य में काम आ सकें। तो शुरू करता हूँ। सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि आपकी सैलरी कितनी है। एग्जाम्पल के तौर पर आप मान लीजिए आपकी सैलरी दस हजार रुपये है और अब आपको यह मैनेज करना है कि किस तरह से मैं अपने घर का खर्चा भी चला लूँ और कुछ बचत भी कर लूँ। तो सिद्धांत जो है, जो आचार्य चाणक्य जी ने बताया है, उस सिद्धांत के अनुसार और मेरे अपने अनुभव के अनुसार इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स संजोए हैं जो आपके काम आएंगे। पहला, सबसे पहला यह है कि आपकी सैलरी यदि दस हजार है और अब आपको उसमें पैसे बचाने हैं तो सबसे पहले तो यही होता है कि आपकी कुल कमाई कितनी है, यह जानना अति आवश्यक होता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने दस हजार रुपये ही रखे हैं और उस पर अब आता है दूसरा पॉइंट कि आप सबसे पहले देखिए कि आपके खर्चे कितने हैं, उसका बजट आपको जरूर बनाना चाहिए। आपको यह देखना चाहिए कि हर महीने मेरा कितना खर्चा है और मैं उसमें से कितने पैसे बचा सकता हूँ। बहुत से ऐसे लोग होंगे जो बोलेंगे कि भाई साहब हमारा तो पूरा दस हजार में दस हजार ही खर्च हो जाता, अब हम कहाँ से इसमें पैसे बचाएं। तो उनके लिए भी यह वीडियो बहुत काम आएगा। यदि आपके पास दस हजार में दस हजार का ही खर्चा है तो भी आप अपने आप की जरूरत के हिसाब से कुछ अपने खर्चों को ऊपर नीचे करके बचत अवश्य करेंगे। यही है कि जो आप कमा रहे हैं उसका आप कम से कम दस परसेंट जरूर बचाएं। कोशिश करें बीस परसेंट तक बचाने की, जितना ज्यादा बचत करेंगे उतनी अच्छी। तो दस से बीस परसेंट तक आपको अवश्य अपनी सैलरी या कमाई किसी की ज्यादा भी होती है या किसी की कम होती है तो भी आपको बचाना चाहिए।
पॉइंट यह है कि आपकी जो मुख्य पहली इच्छा होती है कि मेरी इच्छा होती है ये खरीदूंगा, मैं वो कुछ और चीजें खरीदूंगा, तो उन सब चीजों को ध्यान रखते हुए, इच्छाओं का दमन ना करते हुए अपनी इच्छाओं को सीमित करना होगा। आप अपने खर्च और जरूरत को सबसे पहले डिवाइड करेंगे कि मैं इसमें अगर खर्च करूंगा तो ज्यादा खर्च होगा, अगर इसमें करूंगा तो कम खर्च होगा। यह सब चीजें आपको जरूर ध्यान रखनी है। पॉइंट यह है, आपको अपने ऊपर आत्मनियंत्रण करना होगा, आपको सेल्फ कंट्रोल करना पड़ेगा, तभी आप फालतू खर्चों से बच पाएंगे। आपको अपने घर में फालतू खर्चे नहीं करने हैं। जैसे मान लीजिए यदि आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ कि यदि आपको घर में दो बाल्टियों की जरूरत है तो कोशिश करो एक ही खरीद के लाओ इस महीने, अगले महीने फिर एक और खरीद लेना। यदि आपके घर में मान लीजिए बहुत ही इमरजेंसी आ गई है कि मुझे कोई सामान क्वांटिटी में ज्यादा खरीदना है, तो आप मान लीजिए आपको घर में चार किलो दाल लगती है, तो आप ये देख लीजिए, अब कहेंगे कि खाने में भी आप कंट्रोल करो, तो ऐसा करिए पहले पंद्रह दिन के लिए दो किलो ले आइए, फिर उसके बाद दो किलो और ना लाकर एक किलो ही ले आइए, क्योंकि हम जब एडवांस में खरीदते हैं तो ज्यादा ही सामान इकट्ठा करके रखते हैं, क्योंकि हम अंदाज ये लगाते हैं कि पूरे महीने हमारा काम चल जाए। इसी तरह यदि आप और देखेंगे तो दूसरी जो भी आपके खर्चे हैं उन खर्चों को सीमित करने की नहीं, आप उन खर्चों को मैनेज करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि जैसे दो बाल्टियों की मैंने बताया आपको जरूरत दो की है ही है, हर हालत में वो दो खरीदनी है, तो एक इस महीने खरीद लीजिए, एक अगले महीने खरीद लीजिए, जो वो पैसे बचेंगे उसको आप सेविंग में डाल दीजिए, आप ये अपनी बचत करिए। इस तरीके से अब आपका आ जाता है अगला पॉइंट, उसमें आपको अपने जो भी बिल्स हैं, जैसे पानी का बिल है, बिजली का बिल है, तो बिजली के बिलों में कटौती करें कम। अगर आपको जरूरत पांच बल्ब की है घर में, मान लीजिए आपके यहाँ, क्योंकि पांच तो हर हालत में किसी के दो कमरे होते ही हैं, बाथरूम आपका हो गया, किचन हो गया और टॉयलेट हो गया, इन तीन पांच बल्ब जरूर ही जलते हैं हर घरों में। तो कोशिश करें आपके घर में बाकी बल्बों को बंद करके एक बल्ब से आप अपना यूज करें। इस तरह आपको बिजली के बिल में भी कटौती कर सकते हैं। अगर फिर और आगे यह है कि यदि आप चाहें तो अपने पानी के बिल में भी कटौती कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, आप एक दिन मेजरमेंट देख लीजिए। आपके घर में मान लीजिए हजार लीटर की एक टंकी लगी है और आपका पानी रोज यूज होता है कम से कम चार सौ लीटर, तो आपको यह देखना है एक दिन गैप करके आप पानी भरेंगे तो आपको पंद्रह दिन की बिजली के खर्च की बचत होगी। यह मैं भी करता हूँ, मेरे घर में जितने पानी की जरूरत होती है उसके हिसाब से ही मैं पानी भरता हूँ। और अपने पानी की टंकी में आप हर हालत में एक अलार्म लगाएं, जिससे आपकी बिजली भी कम खर्च होगी और पानी भी सही मात्रा में भरा जाएगा टंकी में, तो आपको पता चल जाएगा। एक बार का खर्चा है, हमेशा भर का आराम है, इसलिए और उससे बचत बहुत होती है। यह भी आप करके देख लीजिए, इससे भी आपकी काफी बचत होगी। अगला पॉइंट यह है कि सबसे पहले आपका प्रमुख सिद्धांत यह होना चाहिए कि हम कमाई करके जो पैसा ला रहे हैं उसमें से हमें अवश्य करके दस से बीस परसेंट पैसा पहले बचा लेना है, फिर अपने खर्चों का हिसाब किताब बनाना है कि हमें कितना खर्चा करना है।
इससे यह होगा कि यदि आप हर महीने 10 से 20 परसेंट बचाते हैं तो आप साल भर में एक सैलरी से ज़्यादा पैसा बचा के रखेंगे तो आपके कभी ना कभी काम आएगी। तो यह एक तरह से इनडायरेक्ट वे पे आपके पास एक महीना एक्स्ट्रा आपने कमाया, एक साल के बाद देखेंगे जैसे लोगों को बोनस मिलता है तो आपको डबल बोनस एक तरह से मिल जाएगा। आगे पॉइंट है कि आपको हमेशा जो भी पैसे बचाए हुए हैं उन पैसों को कहीं ना कहीं पर इन्वेस्ट अवश्य कर दें, चाहे सेविंग अकाउंट में ही डाल दें बैंक के, परंतु डाल अवश्य दें। वहां कम से कम 2-3 परसेंट जो भी ब्याज आता हो बैंकों में वो आपको मिलेगा। नहीं तो कोई रिकरिंग डिपॉजिट बना लें कि हर महीने अगर आपके दो बच्चे हैं तो दोनों बच्चों के नाम से पाँच सौ पाँच सौ रुपए की आप रिकरिंग बचा लीजिए, क्योंकि अगर दस परसेंट बचाएंगे तो आपका कितना हुआ, दस हजार रुपए का दस परसेंट एक हजार रुपए। तो अगर आपके दो बच्चे हैं तो पाँच सौ पाँच सौ रुपए करके दोनों की रिकरिंग कर दीजिए हर महीने, तो ये आपके लिए बचत हो जाएगी। तीसरा रास्ता होता है फिक्स्ड डिपॉजिट का। आप चाहें तो एफडी में करें, उसमें थोड़ा इंटरेस्ट ज्यादा मिलता है। इमरजेंसी में बहुत से बैंक ऐसे होते हैं कि वो एफडी वगैरह कोई बहुत इमरजेंसी पड़े तो वो ब्रेक भी कर देते हैं। तो आप ज्यादा बड़े अमाउंट की एफडी ना बनवा कर छोटे छोटे अमाउंट की एफडी बनाएं तो वो आपके लिए जैसे दस दस हजार की हर साल दस हजार रुपए मान लीजिए आपके बारह हजार रुपए बचेंगे, तो दस हजार रुपए दस दस परसेंट करके आपके आप बचाएंगे तो एक एक हजार करके बारह महीने में बारह हजार रुपए हो जाते हैं। तो आप दस हजार रुपए की एफडी अवश्य कराएं, दो हजार रुपए अपने सेविंग में डालें। वैसे आज के युग के हिसाब से देखा जाए या अपनी कम सैलरी के हिसाब से देखा जाए तो दस हजार कमाते हैं आप तो साल में एक लाख बीस हजार रुपए होते हैं। तो कम से कम आपको यह कोशिश करनी है कि आपके पास फंड कम से कम पंद्रह से बीस हजार रुपए हमेशा बैंक में होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह की आपकी सैलरी है उस तरह से आपकी जरूरतें हैं। तो कभी इमरजेंसी में ऊपर नीचे खर्चे हो जाते हैं तो उसको मैनेज करने के लिए आपको 10 से 20 परसेंट पैसा अवश्य बचाना चाहिए। अब आ जाती है मेन प्रमुख बातें कि ये कमाई जो हो रही है उसी ही कमाई से आपको यह बचाना है। तो ये थोड़ा सा आपका होमवर्क अवश्य है कि आपको सबसे पहले उसके लिए एक शॉर्ट तरीका और मैं बता देता हूँ जो शायद आपके काम आएगा। मैं भी ऐसा ही करता हूँ। सबसे पहले आप अपनी इनकम का आकलन करें कि आपके पास कितने पैसे आए हैं। दस हजार आए हैं, उसमें दस परसेंट पहले हटा दिया तो बचे आपके पास नौ हजार रुपए। अब उसी में ही आपको सब कुछ मैनेज करना है। अब ये आप समझ ही गए होंगे, ऊपर मैंने जैसे दो बाल्टियों का आपको एक एग्जाम्पल बताया उदाहरण, उसी तरीके से आपको यह काम आगे करना है और अपने घर की जरूरतों को आगे पीछे करके इस महीने से अगले महीने में डाल करके उसको मैनेज करना है, ना कि उस दस परसेंट जो बचत हुआ है उसमें से लेके करना है। क्योंकि जब आपका एक साल हो जाएगा उसके बाद जब आपके पास बारह हजार रुपए बचेंगे तब उसके बाद आप उनमें से उस दो हजार रुपए को जरूर आप निकाल सकते हैं, क्योंकि दस हजार रुपए ये समझ लीजिए आपकी एक्स्ट्रा सैलरी है जो कि कोई एफडी या किसी इन्वेस्टमेंट में आप कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट के और भी क्या-क्या तरीके होते हैं, कहाँ-कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, वो अगले वीडियो में मैं अवश्य डालूंगा। और अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो बहुत ही अच्छी बात होगी किस तरह के वीडियो को आप और ज़्यादा पसंद करते हैं या यह वीडियो आपको पसंद आया नहीं आया, उसके बारे में लिख दीजिएगा जरूर। लाइक या डिसलाइक अवश्य कर दीजिएगा। अगर आप पहली बार इस मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। आपने वीडियो पूरा देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।